सीआईईटी NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छह की भूगोल की पाठ्यपुस्तक Prithvi hamara awas. प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ छह, पृथ्वी के प्रमुख sthalroop. पृष्ठ 41 से पृष्ठ 48 तक। तो आइए अब सुनते हैं पाठ पृथ्वी के प्रमुख sthalroop, पृष्ठ 41। आपने इनमें कुछ स्थल रूपों को जरूर देखा होगा जो चित्र 6.1 में दिखाए गए हैं। इस पृष्ठ पर चित्र 6.1 दिखाया गया है जिसमें पृथ्वी के विभिन्न sthalroop दर्शाए गए हैं, जैसे कि पर्वत श्रृंखला, पहाड़ी, पर्वत, पठार, झील, नदी, सहायक नदी, maidan, वितरिका, डेल्टा, नदी मुहाना, प्रायद्वीप, स्थल संधि, तट, समुद्र, जल संधि, द्वीप, maidan, घाटी इत्यादि। आप देखेंगे कि पृथ्वी की सतह सभी जगह एक समान नहीं है। पृथ्वी पर अनगिनत प्रकार के sthalroop हैं। स्थलमंडल के कुछ भाग ऊंचे नीचे तथा कुछ समतल होते हैं। ये sthalroop दो प्रक्रियाओं के परिणाम स्वरूप बनते हैं। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि maidan जिस पर आप खड़े हैं उसमें धीरे-धीरे गति हो रही है। पृथ्वी के अंदर लगातार गति हो रही है। प्रथम या आंतरिक प्रक्रिया के कारण बहुत से स्थानों पर पृथ्वी की सतह कहीं ऊपर उठ जाती है तो कहीं धंस जाती है। क्या आप जानते हैं, पहाड़ी वह स्थलीय भाग है जो कि आसपास की भूमि से ऊंची उठी होती है। 600 मीटर से अधिक ऊंचाई एवं खड़ी ढाल वाली पहाड़ी को पर्वत कहा जाता है। 8000 मीटर से ऊंचे कुछ पर्वतों के नाम बताएं। पृष्ठ संख्या 42। दूसरी या बाह्य प्रक्रिया स्थल के लगातार बनने एवं टूटने की प्रक्रिया है। पृथ्वी की सतह के टूटकर घिस जाने को अपरदन कहते हैं। अपरदन की क्रिया के द्वारा सतह नीची हो जाती है तथा निक्षेपण की प्रक्रिया के द्वारा इनका फिर से निर्माण होता है। ये दो प्रक्रियाएं बहते हुए जल, वायु तथा बर्फ के द्वारा होती हैं। हम विभिन्न स्थल रूपों को उनकी ऊंचाई एवं ढाल के आधार पर पर्वतों, पठारों एवं मैदानों में वर्गीकृत कर सकते हैं। आओ कुछ करके सीखें।
पर्वत बनाना। पहला, आपको बहुत मात्रा में कागज़ चाहिए। दूसरा, कागजों को मेज पर रखिए। तीसरा, कागजों को अपने हाथों से दोनों तरफ़ से दबाइए। चौथा, कागज़ में मोड़ पड़ जाएँगे तथा वे एक चोटी की तरह ऊपर की ओर उठ जाएँगे। पांचवा, इस प्रकार आपने एक पर्वत बना लिया। पर्वत। पर्वत पृथ्वी की सतह की प्राकृतिक ऊंचाई है। पर्वत का शिखर छोटा तथा आधार चौड़ा होता है। यह आसपास के क्षेत्र से बहुत ऊँचा होता है। कुछ पहाड़ बादलों से भी ऊँचे होते हैं। जैसे जैसे आप ऊंचाई पर जाएँगे, जलवायु ठंडी होती जाती है। कुछ पर्वतों पर हमेशा जमी रहने वाली बर्फ़ की नदियाँ होती हैं। उन्हें हिमानी कहा जाता है। यहाँ कुछ ऐसे भी पर्वत हैं जो समुद्र के भीतर हैं तथा जिन्हें आप नहीं देख सकते। कठोर जलवायु होने के कारण पर्वतीय क्षेत्रों में बहुत कम लोग निवास करते हैं। वहाँ का धरातल खड़ी ढाल वाला होता है तथा कृषि योग्य भूमि की कमी होती है। पर्वत एक रेखा के क्रम में भी व्यवस्थित हो सकते हैं, जिसे श्रृंखला कहा जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र छह दशमलव दो दिया गया है, जिसमें एक वलित पर्वत का रेखांकन किया गया है तथा इसी चित्र में दूसरी तरफ़ वलित पर्वत के उदाहरण के रूप में हिमालय का चित्र लगाया गया है। पृष्ठ तैंतालीस। बहुत से पर्वतीय तंत्र समानांतर श्रृंखलाओं के क्रम में होते हैं, जो सैकड़ों किलोमीटर में फैले होते हैं। हिमालय, एल्प्स तथा एंडीज क्रमशः एशिया, यूरोप तथा दक्षिण अमेरिका की पर्वत श्रृंखलाएँ हैं। पर्वतों की ऊंचाई एवं आकार में भिन्नता होती है। पर्वत तीन प्रकार के होते हैं। वलित पर्वत, भ्रंशोत्थ पर्वत तथा jwalamukhi पर्वत। हिमालय तथा एल्प्स वलित पर्वत हैं, जिनकी सतह ऊबड़ खाबड़ तथा शिखर शंक्वाकार है। भारत की अरावली श्रृंखला विश्व की सबसे पुरानी वलित पर्वत श्रृंखला है। अपरदन की प्रक्रिया के कारण यह श्रृंखला घिस गई है। उत्तरी अमेरिका के अल्सेशियन तथा रूस के यूराल पर्वत गोलाकार दिखाई देते हैं एवं इनकी ऊंचाई कम है। ये बहुत पुराने वलित पर्वत हैं। जब बहुत बड़ा भाग टूट जाता है तथा ऊर्ध्वाधर रूप से विस्थापित हो जाता है, तब भ्रंशोत्थ पर्वतों का निर्माण होता है।
ऊपर उठे हुए खंड को उत्खंड या हार्स्ट कहते हैं तथा नीचे धंसे हुए खंडों को द्रोणिका भ्रंश या ग्राबीन कहा जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र छह दशमलव तीन दिया गया है, जिसमें एक भ्रंशोत्थ पर्वत को रेखा चित्र के माध्यम से दर्शाया गया है। इस चित्र में उत्खंड भ्रंश और द्रोणिका भ्रंश दोनों को दर्शाया गया है। यूरोप की राइन घाटी तथा वासचेस पर्वत इस तरह के पर्वत तंत्र के उदाहरण हैं। एटलस में दिए गए विश्व मानचित्र से उनकी स्थिति को देखिए तथा इस प्रकार की भू आकृतियों के कुछ और उदाहरणों का पता लगाइए। jwalamukhi पर्वत jwalamukhi क्रियाओं के कारण बनते हैं। अफ्रीका का माउंट किलिमंजारो तथा जापान का फ्यूजियामा इस तरह के पर्वतों के उदाहरण हैं। पर्वत बहुत लाभदायक होते हैं। पर्वत जल के संग्रहागार होते हैं। बहुत सी नदियों का स्रोत पर्वतों में स्थित हिमानियों में होता है। जलाशयों के जल को लोगों तक पहुँचाया जाता है। पर्वतों के जल का उपयोग सिंचाई तथा पन बिजली के उत्पादन में भी किया जाता है। नदी घाटियाँ तथा वेदिकाएँ कृषि के लिए उपयुक्त होती हैं। पर्वतों में अलग-अलग प्रकार की वनस्पतियाँ तथा जीव जंतु पाए जाते हैं। वनों से हमें ईंधन, चारा, आश्रय तथा दूसरे उत्पाद जैसे गोंद, रेजिन इत्यादि प्राप्त होते हैं। सैलानियों के लिए पर्वतीय भाग उपयुक्त स्थान है। वे पर्वतों की यात्रा उनकी प्राकृतिक सुंदरता को देखने के लिए करते हैं। विभिन्न प्रकार के खेल जैसे paragliding, hang gliding, river rafting तथा स्कीइंग पर्वतों के प्रचलित खेल हैं। क्या आप हिमालय में स्थित कुछ ऐसे स्थानों के नाम बता सकते हैं जहाँ ये खेले जाते हैं? क्या आप जानते हैं प्रशांत महासागर में स्थित मुनाकी पर्वत, जो कि एक हवाई द्वीप भी है, सागर की सतह के नीचे स्थित है। इसकी ऊंचाई 10,205 मीटर है और ये एवरेस्ट शिखर से भी अधिक है। पृष्ठ संख्या चौवालीस। इस पृष्ठ पर चित्र छह दशमलव चार दिया गया है, जिसमें jwalamukhi पर्वत का चित्र दिखाया गया है। साथ ही jwalamukhi पर्वत के अंदर किस प्रकार से अत्यधिक दाब से मैग्ना का निर्माण होता है, उसको भी दर्शाया गया है तथा ये मैग्ना बाद में किस प्रकार पर्वत के मुख से jwalamukhi राख, भाप और गैस युक्त घने बादलों को उत्सर्जित करता है, वह भी दिखाया गया है। चित्र में बताया गया है कि पर्वत के किनारों से निकलती हुई पिघलती चट्टानों को लावा कहा जाता है। साथ ही ये भी दिखाया गया है कि jwalamukhi शंकु का निर्माण राख और लावा की परतों के जमने से होता है। एक और चित्र में एक व्यक्ति स्कीइंग कर रहा है। इस तस्वीर के नीचे पूछा गया है कि इस खेल का नाम बताएँ। पठार। पठार उठी हुई एवं सपाट भूमि होती है। यह आसपास के क्षेत्रों से अधिक उठा हुआ होता है तथा इसका ऊपरी भाग मेज के समान सपाट होता है। किसी पठार के एक या एक से अधिक किनारे होते हैं, जिनके ढाल खड़े होते हैं। पठारों की ऊंचाई प्रायः कुछ सौ मीटर से लेकर कई हज़ार मीटर तक हो सकती है। पर्वतों की तरह पठार भी नए या पुराने हो सकते हैं। भारत में दक्कन पठार पुराने पठारों में से एक है। केन्या, तंजानिया तथा युगांडा का पूर्वी अफ्रीकी पठार एवं ऑस्ट्रेलिया का पश्चिमी पठार इस प्रकार के उदाहरण हैं। तिब्बत का पठार विश्व का सबसे ऊँचा पठार है, जिसकी ऊंचाई माध्य समुद्र तल से 4000 से 6000 मीटर तक है। पठार बहुत उपयोगी होते हैं, क्योंकि उनमें खनिजों की प्रचुरता होती है। यही कारण है कि विश्व के बहुत से खनन क्षेत्र पठारी भागों में स्थित हैं। अफ्रीका का पठार सोना एवं हीरों के खनन के लिए प्रसिद्ध है। भारत में छोटा नागपुर के पठार में लोहा, कोयला तथा मैंगनीज के बहुत बड़े भंडार पाए जाते हैं। पठारी क्षेत्रों में बहुत से जलप्रपात हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ नदियाँ ऊंचाई से गिरती हैं। भारत में छोटा नागपुर पठार पर स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित हुंडरू जलप्रपात तथा कर्नाटक में जोग जलप्रपात इस प्रकार के जलप्रपातों के उदाहरण हैं। लावा पठार में काली मिट्टी की प्रचुरता होती है, जो उपजाऊ है एवं खेती के लिए काफ़ी अच्छी होती है। कई पठारों में रमणीय स्थल होते हैं, जो पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र 6.5 दिया गया है, जिसमें पठार की तस्वीर दिखाई गई है। पृष्ठ संख्या 45 maidan। maidan समतल भूमि के बहुत बड़े भाग होते हैं। वे सामान्यतः माध्य समुद्री तल से 200 मीटर से अधिक ऊँचे नहीं होते हैं। कुछ maidan काफ़ी समतल होते हैं। कुछ उर्मिल तथा तरंगित हो सकते हैं। अधिकांश maidan नदियों तथा उनकी सहायक नदियों के द्वारा बने हैं।
नदियाँ पर्वतों के ढालों पर नीचे की ओर बहती हैं तथा उन्हें अपर्दित कर देती हैं। वे अपर्दित पदार्थों को अपने साथ आगे की ओर ले जाती हैं। अपने साथ ढोए जाने वाले पदार्थों जैसे पत्थर, बालू तथा सिल्ट को वे घाटियों में निक्षेपित कर देती हैं। इन्हीं निक्षेपों से मैदानों का निर्माण होता है। सामान्यतः मैदान बहुत अधिक उपजाऊ होते हैं। यहाँ परिवहन के साधनों का निर्माण करना आसान होता है। इसलिए ये मैदान विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले भाग होते हैं। नदियों के द्वारा बनाए गए कुछ बड़े मैदान एशिया तथा उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं। एशिया में स्थित भारत में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र का मैदान तथा चीन में यांगत्से नदी का मैदान इसके प्रमुख उदाहरण हैं। मैदान मनुष्यों के रहने के लिए सबसे उपयोगी क्षेत्र होते हैं। यहाँ की जनसंख्या बहुत अधिक होती है, क्योंकि मकानों के बनाने तथा खेती के लिए यहाँ समतल भूमि की प्रचुरता होती है। उपजाऊ मिट्टी के कारण यह भाग खेती के लिए काफ़ी उपयुक्त होता है। भारत में गंगा का मैदान देश में सबसे अधिक जनसंख्या वाला क्षेत्र है। इस पृष्ठ पर चित्र 6.6 दिया गया है, जिसमें मैदान की तस्वीर दिखाई गई है। sthalroop एवं लोग। स्थल रूपों की विभिन्नता के अनुरूप ही मानव विभिन्न प्रकार से जीवन यापन करते हैं। पर्वतीय क्षेत्रों का जीवन कठिन होता है। मैदानी क्षेत्रों का जीवन पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में सरल होता है। मैदानों में फ़सलें उगाना, घर बनाना या सड़कें बनाना पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में अधिक आसान होता है। पृष्ठ संख्या छियालीस। विभिन्न प्रकार के स्थल रूपों पर रहने वाले लोगों के रहन सहन के तरीकों में कुछ अंतर होता है। क्या आप उनमें से कुछ अंतरों को बता सकते हैं? कभी-कभी प्राकृतिक आपदाएँ जैसे भूकंप, jwalamukhi उद्गार, तूफ़ान या बाढ़ बहुत विनाश कर देते हैं। इन आकस्मिक घटनाओं के बारे में जागरूकता पैदा करके हम इनमें आने वाले खतरों को कम कर सकते हैं। हम कितने तरीकों से जल एवं स्थल को उपयोग में ला सकते हैं, इसका पता हम अपने आसपास के क्षेत्र से लगा सकते हैं। प्रायः हम स्थल का उपयोग गलत तरीके से करते हैं, जैसे उपजाऊ भूमि पर मकानों का निर्माण करना। इसी प्रकार हम लोग कूड़ा किसी भी भूमि पर या पानी में फेंक देते हैं, जो कि उन्हें गंदा कर देता है। हमें प्रकृति के इस महत्वपूर्ण वरदान का उपयोग इस प्रकार नहीं करना चाहिए।
उपलब्ध भूमि केवल हमारे ही उपयोग के लिए नहीं है। यह हमारा कर्तव्य है कि हम आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए पृथ्वी को सुरक्षित रखें। इस पृष्ठ पर चित्र छह दशमलव सात दिया गया है, जिसमें अरुणाचल प्रदेश में स्थित रस्सी से बने हुए एक पुल की तस्वीर दिखाई गई है। साथ ही इसी पृष्ठ पर चित्र छह दशमलव आठ भी है, जिसमें एक प्रदूषित नदी की तस्वीर दिखाई गई है। स्वच्छ भारत मिशन, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है और स्वस्थ शरीर के लिए स्वच्छ पर्यावरण विशेष रूप से साफ जल, वायु तथा स्वच्छ वातावरण प्राथमिक आवश्यकताएँ हैं। इन सभी प्राथमिक आवश्यकताओं को सभी लोगों को सुलभ कराने हेतु भारत सरकार द्वारा स्वच्छ भारत मिशन कार्यक्रम चलाया जा रहा है। यहाँ इस पृष्ठ पर तथा अगले पूरे पृष्ठ पर क्रम से दस चित्र दिए गए हैं और हर एक चित्र को क्रम से एक से दस तक की संख्या से दर्शाया गया है। फिर इसी के साथ इसी बॉक्स के एक कोने में इनसे संबंधित कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। प्रश्न एक, चित्र संख्या एक से दस को ध्यान से देखिए और प्रत्येक के लिए एक एक वाक्य लिखिए। प्रश्न दो, चित्र संख्या एक, दो तथा सात में दिखाए गए स्थल रूपों के नाम बताइए। प्रश्न तीन, चित्र संख्या नौ में दिखाए गए स्थल का उपयोग किस कार्य के लिए हो रहा है? प्रश्न चार, चित्र संख्या तीन, छह, आठ तथा नौ में आपको कौन सी गतिविधियाँ दिखाई दे रही हैं? पृष्ठ संख्या सैंतालीस। प्रश्न पाँच, चित्र संख्या चार और पाँच में किस प्रकार के घर दिखाई दे रहे हैं? प्रश्न छह, चित्र संख्या तीन तथा आठ में दिखाई गई जल क्रीड़ाओं के बारे में बताइए। प्रश्न सात, चित्र संख्या एक तथा दस में दिखाए गए परिवहन के साधनों के बारे में बताइए। पृष्ठ संख्या अड़तालीस। अभ्यास। प्रश्न एक, आगे दिए गए प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। पहला, प्रमुख स्थल रूप कौन-कौन से हैं? दूसरा, पर्वत एवं पठार में क्या अंतर है? तीसरा, पर्वतों के विभिन्न प्रकार कौन-कौन से हैं? चौथा, मनुष्यों के लिए पर्वत किस प्रकार उपयोगी हैं? पांचवा, मैदानों का निर्माण किस प्रकार होता है? छठा, नदियों द्वारा निर्मित maidan सघन जनसंख्या वाले होते हैं, क्यों? सातवां, पर्वतों में जनसंख्या कम होती है, क्यों? प्रश्न दो, सही उत्तर चिन्हित कीजिए। पहला, पर्वत पठारों से भिन्न होते हैं। क, ऊंचाई, ख, ढाल, ग, अभिमुखता। दूसरा, हिमानी कहाँ पाई जाती हैं? क, पर्वतों में, ख, मैदानों में, ग, पठारों में। तीसरा, दक्कन पठार कहाँ स्थित है? क, केन्या, ख, ऑस्ट्रेलिया, ग, भारत। चौथा, यांगत्से नदी कहाँ बहती है? क, दक्षिण अमेरिका, ख, ऑस्ट्रेलिया, ग, चीन। पांचवा, यूरोप की एक महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला कौन सी है? क, एंडीज, ख, एल्प्स, ग, रॉकीज। प्रश्न तीन, खाली स्थान भरें। पहला, समतल भूमि वाले विस्तृत क्षेत्र को रिक्त स्थान कहते हैं। दूसरा, हिमालय एवं एल्प्स रिक्त स्थान पर्वतों के उदाहरण हैं। तीसरा, रिक्त स्थान क्षेत्रों में खनिजों की प्रचुरता होती है। चौथा, रिक्त स्थान पर्वतों का एक क्रम है। पांचवा, रिक्त स्थान क्षेत्र कृषि के लिए सबसे अधिक उत्पादक क्षेत्र होते हैं। आओ कुछ करें। पहला, आपके राज्य में किस प्रकार के sthalroop पाए जाते हैं? इस अध्याय के आधार पर बताएँ कि वे sthalroop लोगों के लिए किस प्रकार उपयोगी हैं। मानचित्र कार्य। पहला, विश्व के मानचित्र पर निम्नलिखित को चिन्हित कीजिए। अ, पर्वत श्रृंखलाएँ, हिमालय, रॉकीज तथा एंडीज। ब, पठार, तिब्बत। इसी के साथ आठ पाठों की इस पुस्तक का छठा पाठ यहाँ समाप्त हुआ। वाचन संदीप भट्ट, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.